मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो आप सबको दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं और सब स्वस्थ रहें, खुश रहें और आज के दिन सुशांत के नाम का एक दिया ज़रूर जलाएं। आप सब में से बहुत सारे लोग ये सवाल कर रहे हैं कि vibhor anand तो रिहा हो चुके हैं और अपने घर भी पहुंच चुके हैं सेफली, तो फिर क्यों vibhor live नहीं आ रहे हैं, इसके पीछे की असल वजह क्या है? तो इसका सीधा और सरल सा जवाब है प्यारे दोस्तों कि सेशन कोर्ट ने सुनवाई के दौरान ये आदेश दिया है कि जब तक आपका बेल पीरियड कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक आप महाराष्ट्र गवर्नमेंट या महाराष्ट्र पुलिस के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकते और ना ही आप live जाकर किसी को भी ब्लेम कर सकते हो। और अगर आपने आदेशों का पालन नहीं किया तो आपकी बेल कैंसिल हो जाएगी और यही वजह है कि vibhor anand live नहीं आए अभी तक और आने वाले कुछ दिन तक वो live नहीं आएंगे। लेकिन इसके ही उलट उन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने भगवान शनिदेव से प्रॉमिस किया कि वो अपनी आखिरी सांस तक इस जस्टिस की लड़ाई में बने रहेंगे और लड़ते रहेंगे। बस वो इंतज़ार कर रहे हैं कि उनकी बेल पीरियड के ख़त्म हो जाने का। और बाकी उन्होंने अपनी फेस की लेटेस्ट फ़ोटो भी शेयर की है और सबको दिवाली की शुभकामनाएं भी भेजी हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाएं। मैं जल्द ही मिलूंगा आप सबसे अगली वीडियो में और एक नए अपडेट के साथ।